Hello there, this is KC and I welcome you to Physics Gyaan Mukesh Nayak channel. बच्चा लोग, biotechnology का लेक्चर नंबर वन है आज, ठीक है। और biotechnology एक बहुत अच्छा चैप्टर है, अगर सही तरीके से समझ गया तो बहुत अच्छा काम हो सकता है, ठीक है। तो अब ये चैप्टर समझने के लिए हमको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा गुरु, biotechnology की डेफिनेशन देखनी पड़ेगी। क्या देखनी पड़ेगी बच्चों? biotechnology की डेफिनेशन देखनी पड़ेगी। अब जो डेफिनेशन है सिंपल सी, biotechnology की डेफिनेशन क्या बनती है? Application of scientific and engineering principles to the processing of material by biological agents to provide services for human welfare. अभी biology, biotechnology की सिंपल सी डेफिनेशन हम लोग ने ये देखी कि भाई क्या होता है biotechnology, कि भाई ये चीज होती है। अगर मैं बोलूं अपने अंदाज में या फिर अपने वर्ड्स में निकाल के बोलूं तो what is mean by biotechnology? भाई सिंपल सी बात है, अल्ट्रेशन। देखो सिंपल क्या है, अल्टरेशन क्या होता है बच्चों biotechnology? Alteration of genetic makeup, क्या बोलेंगे बच्चों? Alteration of genetic makeup of organism, है ना, of organism to get desired, या फिर ऐसा बोलेंगे alteration of genetic makeup of organism for the sake of desired product. हमको जो चीजें चाहिए वो with the help of technology. मतलब हम देखो बायो मतलब लाइफ, क्या कह रहा हूं मैं, बायो मतलब लाइफ और टेक्नोलॉजी मतलब अपना पूरी टेक्निकल मेथड्स और इंजीनियरिंग वाली मेथड्स, ताकि ताकि ए ताकि ए ताकि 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 रे नहीं बोल रहा हूं मैं, ताकि क्या हो सके बच्चों, ऑर्गेनिजम्स का आउटपुट हमको ज्यादा मिल सके, यील्ड ज्यादा हो जाए, डिजायर्ड प्रोडक्ट हमको ज्यादा मिल सके। इसलिए हम क्या करते हैं biotechnology, मतलब यहां पे हमारे लाइफ में एक अलग वैल्यू ऐड कर रही है, और biotechnology का यही सबसे बड़ा अर्थ है बच्चों। अगर यहां तक आपको डेफिनेशन ऑफ biotechnology समझ में आ गया तो हम क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखते हैं दो टाइप की biotechnology होती है भैया। कितने टाइप की होती है? दो टाइप की biotechnology होती है। तो अब ये दो टाइप की कौन सी हमारी, देख लो बच्चों, मेरा मतलब ये वाली भी चीजें देख लो कि दो टाइप की कौन सी। सबसे पहले होता है हमारा ट्रेडिशनल biotechnology. पहली वाली कौन सी है भाई? Traditional biotechnology. दूसरी वाली biotechnology कौन सी है? Modern biotechnology. दूसरी वाली कौन सी है?
मॉडर्न biotechnology. ट्रेडिशनल biotechnology मतलब बच्चों ओल्ड biotechnology, और अपनी ये वाली कौन सी है? न्यू biotechnology. अब ओल्ड और न्यू में क्या होता है सर जी, है ना, क्वेश्चन पड़ता है ना, ओल्ड और न्यू में एक्चुअली क्या होता है, है ना। अब ओल्ड biotechnology मतलब बच्चों सिंपल, हम घी बनाते हैं, है ना, घी हो गया, कर्ड हो गया, चीज हो गई, है ना, चीज बनाते कि नहीं, चीज हो गई, फिर वाइन हो गई, भैया हमका पीनी है पीनी है, बहुत सारे लोग वाइन बनाते हैं। और बहुत सारे फर्मेंटेशन प्रोडक्ट्स जो है, जो हम एंशंट वे या ओल्ड स्कूल मेथड के हिसाब से बनाते हैं, इसी को हम क्या बोलते हैं बच्चों? ओल्ड biotechnology या फिर ओल्ड स्कूल biotechnology, है ना। मतलब ये एक्चुअली साइंस से ज्यादा एक आर्ट होता है। दही जमाने का आर्ट, इडली बनाने का आर्ट, डोसा का बैटर अच्छे से बनाने का आर्ट, और ये जितनी भी चीजें हैं ना बच्चा लोग, तो ये एक आर्ट है रादर देन साइंस। लेकिन इसके अंदर माइक्रोब्स इन्वॉल्व होते हैं, बट हम यहां पे कोई डीएनए मटेरियल चेंज नहीं करते बच्चों। कभी देखा है क्या मम्मी को बैक्टीरिया के डीएनए चेंज करते हुए? नहीं देखा कभी भी हमने मम्मी को अपने बैक्टीरिया के डीएनए वगैरह चेंज करते हुए नहीं देखा, कोई एक्सपेरिमेंट करते हुए नहीं देखा। वो तो बस अपना नॉर्मल सा biotechnology परफॉर्म करते रहते हैं, ठीक है। लेकिन बच्चों मॉडर्न biotechnology में क्या होता है, डीएनए जो है, क्या बोल रहा हूं मैं, डीएनए इज अल्टर्ड। क्या किया जाता है बच्चों? डीएनए अल्टर किया जाता है, जेनेटिक मेकअप अल्टर किया जाता है, जेनेटिक्स, जीन्स, अलग-अलग अलील्स को रिप्लेस करके डिजायर्ड प्रोडक्ट बनाने वाले अलील्स को इसमें इंट्रोड्यूस किया जाता है। तो अब क्वेश्चन ये पड़ता है भाई, sir what is meant by allele, है ना, क्वेश्चन तो पड़ता है भाई, what is meant by allele, है ना। तो बच्चों अलील मतलब सिंपल सी बात है, what is mean by gene, what is mean by allele, और इन्हीं को हम क्यों अल्टर कर रहे हैं। तो अलील और जीन इसलिए अल्टर किए जाते हैं बच्चों कि अगर सेंट्रल डोगमा क्या बोलता है, डीएनए से क्या बनता है, आरएनए बनता है, और आरएनए से क्या बनता है, प्रोटीन बनता है, स्पेसिफिकली एमआरएनए बनता है। तो एमआरएनए से क्या ट्रांसक्राइब, ट्रांसलेट होता है बच्चों, प्रोटीन ट्रांसलेट होता है ना। कोई भी जो डीएनए है, सिंपल सी बात है, हमने सीख चुके हैं बच्चों ये सब चीजें, डीएनए इससे बनेगा एमआरएनए, क्या बनता है बच्चों, एमआरएनए, और एमआरएनए से बनता है हमारा प्यारा राज दुलारा प्रोटीन, है ना, जवा दिलों की धड़कन। क्या बोलेंगे बच्चों? प्रोटीन। हर जिम प्लेयर की सबसे ज्यादा ख्वाहिश कि उसको प्रोटीन मिल जाए, तो प्रोटीन्स बनते हैं बच्चों। तो ये प्रोटीन्स होते हैं जो हमारे बॉडी में ट्रा-, ट्रांसलेट किए जाते हैं एमआरएनए के जरिए। समझ रहा है ना? डीएनए से बनेगा एमआरएनए, एमआरएनए से बनेगा हमारा प्रोटीन। यहां तक शायद आप लोग को बहुत अच्छे से समझ गया। दो टाइप की बा-, biotechnology होती है। ओके, अब देखते हैं बच्चा लोग आगे की तरफ। अब देखो मॉडर्न biotechnology, सिंपल 1970 में देखो कब, कब दिखाई गई थी, 1917, है ना, 1970 स्टैनली कोहेन और हर्बर्ट बॉयर, ठीक है, इस इन्होंने सबसे पहले ढूंढ के निकाली। इन्होंने इसको मतलब इसी मॉडर्न biotechnology को अपन आर डीएनए टेक्नोलॉजी भी बोलते हैं बच्चों। क्या बोलते हैं? आर डीएनए टेक्नोलॉजी भी इसको कहा जाता है। क्या कहा जाता है? R DNA technology. यहां पे क्या मॉडिफाई कर रहे हैं बच्चे हम लोग? जीन को मॉडिफाई कर रहे हैं। किसको मॉडिफाई कर रहे हैं? जीन को मॉडिफाई कर रहे हैं। और इसका डेफिनेशन कुछ ऐसा आएगा बच्चों कि combination of biology and production technology is called as R DNA technology. लेकिन और मैं आपको सिंपल करके समझा देता हूं, सिंपल सी बात है भाई। मान लेते हैं ये मेरा जीन है, ठीक है, ये मेरा डीएनए, ओके, ये देखिए, ओके, ये मेरा डीएनए है भाई, ओके, ये ऐसा वाला डीएनए एक है, ओके, सिंपल सा डीएनए, एकदम जबरदस्त सा डीएनए। अगर मेरे को ये, अगर मुझको इस डीएनए में अपने पसंद का कोई जीन ऐड करना है जिससे मेरे को अपने डिजायर्ड प्रोडक्ट्स मिल पाए बच्चों, तो क्या होगा? सिंपल, अपन इंक के कलर को चेंज करके देखेंगे इसमें, ठीक है। येलो कलर मान लो, येलो कलर ये, ये, ये वाले हमको क्या करने बच्चों, ये, ये जो सेगमेंट्स है ये दिख रहा है ना, ये वाले सेगमेंट्स मान लेते हैं मुझको ये सेगमेंट्स, अ, अ, बदलने हैं और ये मेरा जो डिजायर्ड सेगमेंट है वो मेरे को इसमें ऐड करना है, ठीक है। तो रिकॉम्बिनेशन मतलब क्या होता है बच्चों? क्या होता है रिकॉम्बिनेशन? रिकॉम्बिनेशन मतलब जब कोई दूसरे डीएनए को हम लोग किसी और डीएनए में फिक्स करते हैं। सम-, सिंपल से बात समझ रही आ रही है क्या तुमको? सिंपल मिक्सिंग ऑफ डीएनए, इसको भी हम लोग रिकॉम्बिनेशन बोल सकते हैं, ठीक है। मैं अगर यहां पे आपको ड्रॉ करके दिखाऊं, मान लो ये मेरा डीएनए है और मेरे को इसके, इसके एक फ्रैगमेंट को क्या करना है बच्चों, सेपरेट करके अपना डिजायर्ड फ्रैगमेंट मेरे को इसमें ऐड करना है। मान लो ये मेरा डीएनए है, ओके, मेरा मतलब मुझको जो मिला हुआ है डीएनए वो वाला, ठीक है। मान लेते हैं ये मेरा डीएनए है, जो मेरा सैंपल है ये वो ही डीएनए। ओके, अब मुझको क्या करना है, इसमें ये व्हाइट कलर के डीएनए को ऐड करना है। देखो यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, यहाँ पे सिंपल सा ये एक व्हाइट कलर का डीएनए स्ट्रैंड है बच्चों, ठीक है। ये मुझको क्या करना है, इस डीएनए में फिक्स करना है। ओके, इस वाले फ्रैगमेंट को मुझको इस, इस फ्रैगमेंट के जगह फिक्स करना है। तो जो भी मेथोडोलॉजी यूज करके अगर मैं ये डीएनए को इसमें फिक्स कर सकता हूं, अगर मैं अपने पसंद के डीएनए के फ्रैगमेंट को मेरे मेन स्ट्रीम डीएनए में इंट्रोड्यूस करवा सकता हूं, तो इसी प्रोसेस को बोला जाता है रिकॉम्बिनेशन। ये नेचुरली मियोसिस में होता है और इस वजह से हम लोग अपने मम्मी पापा से डिफरेंट दिखते हैं, है ना, क्योंकि मियोसिस में क्या होता है, रिकॉम्बिनेशन होता है, मतलब मिक्सिंग ऑफ डीएनए होता है बच्चों, ठीक है। और वैसे ही यहां पर भी हम क्या कर रहे हैं, आर्टिफिशियली करवा रहे हैं। तो हमारा डीएनए कैसे दिखेगा बच्चा, देख लो अभी हमारा डीएनए एक्चुअली दिखेगा कैसे। इसके बाद में ये नॉर्मल ये ऐसा एक फ्रैगमेंट होगा, है ना, और उसके बाद में क्या होगा, सिंपल सिंपल सी बात है, उसके बाद क्या होगा, यहाँ पे ये व्हाइट कलर का डीएनए इसमें कंटिन्यू हो जाएगा, दिख रहा है ना, ये ऐसा, ओके दिख रहा है ना। और फिर क्या होगा, अगला वाला मेरा फ्रैगमेंट कौन सा होगा, एक सेकेंड आगे पीछे चले गए हम लोग, हाँ मेरा अगला वाला फ्रैगमेंट कौन सा होगा, वही अपना येलो कलर मैं कंटिन्यू कर दूंगा जैसे आप लोग को दिख रहा है। ओके, तो ये मेरा फ्रैगमेंट है भाई, है कि नहीं। लेकिन मैंने अब क्या करा, देखो ये पहले पूरा येलो कलर का था, ये वाला डीएनए पूरा येलो कलर का था, लेकिन अभी देखो ये येलो और व्हाइट दोनों भी है, है ना। इसका मतलब मैंने क्या किया, मेरे डिजायर्ड जीन को इंट्रोड्यूस कर दिया मेरे नॉर्मल होस्ट डीएनए में। और जब मैं ये टेक्निक परफॉर्म कर रहा हूं तो इसको रिकॉम्बिनेशन बोलेंगे, और इसको, इसकी टेक्नोलॉजी को बच्चों कहा जाएगा रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। मान लेते हैं किसी एक इंसान का हाथ कट चुका है, जब मैं उसमें कोई प्रोस्थेटिक आर्म जोड़ रहा हूं, ठीक है, ताकि उसका हाथ एकदम प्रॉपर तरीके से काम कर सके, तो ये कौन सी टेक्नोलॉजी होगी बच्चों? मान लेते हो पर्सन की एक्स पर्सन जो है वो उसकी बॉडी है, और वो जो हाथ हमने उसको लगाया तो वो है एक्सटर्नल डीएनए, तो वो बॉडी जो है वो उसका मेन डीएनए, होस्ट डीएनए बोलेंगे। जब भी मैं होस्ट डीएनए में कोई डिजायर्ड डीएनए का फ्रैगमेंट क्या करता हूं बच्चों, इंट्रोड्यूस करता हूं, तो ऐसे टाइम इस टेक्नोलॉजी को आर डीएनए टेक्नोलॉजी बोला जाता है। शायद आपको यह समझ में आ गया रहेगा बच्चों, ठीक है। अब देखते हैं two major major features of modern biotechnology. सबसे पहला, सबसे पहला सबसे पहला है जेनेटिक मटेरियल इजीली चेंज किया जा सकता है, जो कि जस्ट मैंने अभी आपको बताया। बाद में इसका बच्चों सोशियो पॉलिटिकल इंपैक्ट भी पूरे वर्ल्ड पे होता है। क्या? सोशियो पॉलिटिकल इंपैक्ट भी पूरे वर्ल्ड पे इसका दिखाई पड़ेगा आप लोग को, ठीक है। तो ये इसके दो मेजर फीचर्स हैं, ठीक है। ज्यादा ज्यादा तो है नहीं बच्चों, ये एकदम नॉर्मल नॉर्मल सी चीजें हैं। अब देखते हैं principles of principles and processes of biotechnology, ये वाला चीज देखते हैं अभी क्या है ये। तो याद रखो बच्चों, इसमें दो कोर टेक्निक्स होती है। कितनी? दो कोर टेक्निक्स है। सबसे पहले तो याद रखना जेनेटिक इंजीनियरिंग, दूसरी वाली याद रखना बच्चों केमिकल इंजीनियरिंग। कितने वाले? दो, जेनेटिक इंजीनियरिंग और केमिकल इंजीनियरिंग। ये दो टेक्निक्स इसमें सबसे ज्यादा यूज होने वाली है। अब जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या होगा? जेनेटिक इंजीनियरिंग बच्चों ये होता है डीएनए को चेंज करना अपने डिजायर्ड प्रोडक्ट ताकि वो दे सके। अभी जस्ट आर डीएनए टेक्नोलॉजी में देखा था ना, तो आर डीएनए टेक्नोलॉजी को ही बच्चों क्या बोला जाता है? सिंपल जेनेटिक इंजीनियरिंग बोला जाता है, ठीक है। आर डीएनए टेक्नोलॉजी को ही क्या बोला जाता है? जेनेटिक इंजीनियरिंग बोला जाता है। यहां क्या हो रहा है? अल्ट्रेशन ऑफ जेनेटिक मटेरियल हो रहा है। क्या हो रहा है मेरा बच्चा? अल्ट्रेशन ऑफ जेनेटिक मटेरियल हो रहा है। जेनेटिक मटेरियल को हम मैनिपुलेट कर रहे हैं। What is manipulate? What is manipulate? मेरी आंखों में गौर से देखो, तुम्हें नींद आ रही है, अब तुम वही करोगे जो मैं बोलूंगा। ये सब चीजें क्या है ये बच्चों? ये मैनिपुलेशन करना होता है। क्या होता है ये? ये होता है मैनिपुलेट करना। क्या होता है बच्चा? ये होता है मैनिपुलेट करना। मैनिपुलेट मतलब किसी को कंट्रोल करना, ठीक है। उसके बाद इसी को आरडीएनए टेक्नोलॉजी कहा जाता है। अभी जस्ट बोला था ना बच्चा, rDNA technology equals to genetic engineering, genetic engineering equals to rDNA technology, ठीक है। उसके बाद डिफेक्टिव जीन मैं निकाल दूंगा, हमको डिफेक्टिव चीजें चाहिए क्या? अरे चाहिए क्या रे? नहीं ना चाहिए, फिर क्या करने का? निकाल के फेंक देने का, टेंशन नहीं लेने का, मोनाको खाने का, ठीक है। उसके बाद हेल्दी जीन्स को हम इसमें क्या कर सकते हैं बच्चों? इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। मान लेते हैं एक गेहूं की वैरायटी है जिसको एक नॉर्मल सी डिजीज बार बार होते रहती है, जो कि अपनी जेनेटिक डिसऑर्डर है, ठीक है। अगर इसको ये जेनेटिक डिसऑर्डर हो रही है तो साइंटिस्ट ने क्या किया, ये जीन को निकाल के फेंक दिया और एक हेल्दी जीन्स डाल दिया।
अब वो वीट की वैरायटी में जो भी अगली जनरेशन आएगी तो उसके अंदर वो सब चीजें देखने को मिलेगी क्या? बिल्कुल भी उसके अंदर ये सब डिफेक्ट्स नहीं देखने को मिलेंगे बच्चों। तो यहां तक आपको शायद I think so समझ में आ गया होगा, है ना। क्या क्या चीजें होती हैं? अल्ट्रेशन ऑफ जेनेटिक मटेरियल, फिर बाद में जेनेटिक मटेरियल को हम इजीली मैनिपुलेट कर सकते हैं with the help of different kinds of processes. बाद में इसी को आरडीएनए टेक्नोलॉजी कहा जाता है। इसी को क्या कहा जाता है? RDNA technology. अब डिफेक्टिव जीन्स हम इससे क्या कर सकते हैं बच्चों? मूव, रिमूव कर सकते हैं और हेल्दी जीन्स को उसकी रिप्लेसमेंट के तौर पे लगा सकते हैं, ठीक है। याद रखना बहुत अच्छे से, है कि नहीं? बहुत अच्छे से याद रखना हुजूर। अब देखो बच्चों, tools and techniques for rDNA technology. सबसे पहले डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स, अपने को क्या-क्या इंस्ट्रूमेंट्स लगने वाले हैं बच्चों। सबसे पहले जेल इलेक्ट्रोफोरोसिस लगने वाला है। क्या लगने वाला है हमको? अरे क्या लगने वाला है भैया, क्या लगने वाला है भैया? जेल इलेक्ट्रोफोरोसिस। बच्चों ये जेल इलेक्ट्रोफोरोसिस क्या है, मैं आपको आगे biotechnology जब देखेंगे हम लोग तब मैं आपको भली भांति बता दूंगा ये चीज, ठीक है। फिर बाद में जेल डॉक्यूमेंटेशन, ये भी एक होता है, जेल डॉक बोलते हैं इसको, जहां पे हम लोग ये देख सकते हैं कि अपने डीएनए जो निकाले थे हमने वो सब, सब प्रॉपर तरीके से आए हैं क्या, हमको मिले हैं क्या हमारे डीएनए। फिर देखो बच्चों लैमिनार एयर फ्लो, देखो जब भी आप कुछ काम करोगे biotechnology का, ये आपको लैमिनार एयर फ्लो के अंदर करना पड़ेगा। देखो माइक्रोब्स जो है ये ओमनी प्रेजेंट होते हैं। What is omnipresence? Omnipresence मतलब बच्चों क्या होता है, सिंपली अत्र तत्र सर्वत्र होते हैं, हर जगह होते हैं, है ना। एयर के जरिए भी आ सकते हैं। तो ऐसे टाइम पे हमारे एक्सपेरिमेंट्स में कंटेमिनेशंस नहीं होना चाहिए, तो उसको एक स्टेरिलाइज्ड एनवायरनमेंट में किया जाता है। अब ये स्टेरिलाइज्ड एनवायरनमेंट हमको कहां से मिलेगा सर जी? तो सिंपल भाई, एयर को तो हम रोक नहीं सकते ना सर। तो लैमिनार एयर फ्लो ये एक ऐसा डिवाइस होता है जिसके नीचे बैठ के हमको ये एक्सपेरिमेंट करना पड़ता है। मतलब सिंपल एक हुड होता है ऐसा, कैसे देखो ये ऐसा बड़ा सा मशीन होता है, है ना, यहाँ पे ऐसे डेस्क होता है, ये हुड होता है, हुड के अंदर से एकदम मस्त मस्त हवा आती स्टेरिलाइज्ड वाली, ओके। और हमको जो भी एक्सपेरिमेंट करना है इस हुड के अंदर करना पड़ता है। बा-, हम, हम भले बाहर रहें, हम इस रीजन में रहते हैं, लेकिन हमको एक्सपेरिमेंट हुड के अंदर बैठ के करना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद में माइक्रो पिपेट चाहिए। भाई हम क्या करेंगे, हमारा सैंपल ऐसा मुंह से उठाएंगे, स्ट्रॉ से डालेंगे क्या? नहीं बच्चों, एक माइक्रो पिपेट आती है, इतना ही एक इंस्ट्रूमेंट आता है, इसे पेन जैसे दबाना पड़ता है और अपने को कोई भी इंस्ट्रूमेंट मतलब कोई भी ऐसे कल्चर उठाना है तो माइक्रो पिपेट, माइक्रो लीटर्स में हम लोग आराम से उसको उठा के छोटी छोटी वाइल्स में ऐसे पोर कर सकते हैं, ठीक है। तो माइक्रो पिपेट बहुत जरूरी है। उसके बाद अगेरोस जेल बहुत ज्यादा जरूरी है बच्चों। हमारे डीएनए को चेक अगर करना है हमको कि भाई ये डीएनए को आइसोलेट कैसे करें, तो ये अगेरोस जेल क्या करता है, डीएनए को आइसोलेट करने में बहुत ज्यादा हेल्प करता है। डीएनए के अलग-अलग पीसेस को आइसोलेट करने में बहुत ज्यादा हेल्प करता है। कैसे अरे भाई इलेक्ट्रोफोरोसिस में यही जेल इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो इसलिए बोला ना मैं इलेक्ट्रोफोरोसिस पे अलग ही वीडियो बनाता हूं आपके लिए, बहुत इंपॉर्टेंट टेक्निक है बच्चों। क्रोमेटोग्राफी बच्चों ये एक सेपरेशन टेक्निक है, एक्चुअली ये कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं है, ये एक सेपरेशन टेक्निक है। अब इसके लिए यूज होने वाला रहता है chromatography paper, different kinds of papers होते हैं, तो सेपरेशन टेक्निक है और अपने को बहुत इस्तेमाल आती है। फिर उसके बाद पीसीआर चाहिए भैया, थर्मल साइक्लर चाहिए। पीसीआर मतलब पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, इसी को हम थर्मल साइक्लर टेक्निक बोलते हैं, जिसमें हम डीएनए की बहुत सारी कॉपीज बना सकते हैं। अभी आगे है हमको वो, ठीक है। उसके बाद स्पेक्ट्रोमीटर और लास्ट में एक्सेट्रा एक्सेट्रा, और भी बहुत सारी चीजें चाहिए होती है, लेकिन हमने इतनी मेन मेन चीजें देख ली बच्चों, ठीक है। तो शायद आपको यहां तक बहुत अच्छे से समझ में आ गया रहेगा। आगे देखते हैं बच्चों बायोलॉजिकल टूल्स क्या चाहिए हमको, ठीक है। बायोलॉजिकल टूल्स हमको ऐसे चाहिए कि भाई हमको सबसे पहले चाहिए एंजाइम। कोई भी रिएक्शन करवाने के लिए बच्चा हमको चाहिए रहते हैं एंजाइम्स। क्या चाहिए रहते हैं? एंजाइम्स चाहिए रहते हैं, ओके। उसके बाद में हमको चाहिए वेक्टर्स। वेक्टर्स मतलब बच्चों होते हैं वेहिकल्स। क्या होते हैं? वेहिकल्स। अब वेहिकल्स में दो आते हैं बच्चों, प्लाज्मिड आता है एक, दो मतलब और भी बहुत सारे आते हैं वैसे, प्लाज्मिड आता है, कॉस्मिड्स होते हैं। अब ये क्या है ये आगे हम लोग को देखना है बहुत अच्छे से, ठीक है। मतलब अभी फिलहाल जो इनिशियल है बुक का बस उतना ही देख रहे हैं हम लोग, और ये बोर्ड के लिए देख रहे हैं बच्चों, कोई नीट वीट के लिए नहीं चल रहा है ये, ठीक है। तो याद रखना ये, ये भी आप लोग को याद रखना है, सिर्फ बोर्ड के लिए। कॉस्मिड्स होते हैं, फिर बाद में फेजमिड्स अलग होते हैं बच्चों, फिर ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम्स होते हैं, बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम्स होते हैं। लेकिन ये सब अपन एक एक करके आगे देखने वाले बच्चों। जब अपन वेक्टर्स सीखेंगे ना कि डीएनए के वेक्टर, डीएनए के लिए कॉम्पिटेंट वेक्टर्स कौन से होते हैं, उसमें मैं ये सब चीजें आप लोग को बताऊंगा। तो ये व्हीकल्स होते हैं, और हमको चाहिए भैया होस्ट, एक लैब रैट चाहिए ना जिसके ऊपर हम लोग एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं। लैब रैट की तो बहुत जरूरत है भाई, ठीक है। तो ये भी हमको चाहिए रहता। एंजाइम्स में कौन सी कौन सी चीज चाहिए? सबसे पहले न्यूक्लिएजेस। न्यूक्लिएजेस बच्चों जो डीएनए को कतरते हैं, मतलब डीएनए को जो काटने का काम करते हैं वो होते हैं न्यूक्लिएजेस। फिर उसके बाद आते हैं बच्चों रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज, उसका मैंने डेफिनेशन बताया, लेकिन पहले पूरे एंजाइम्स देख लेते हैं, ठीक है। फिर चाहिए हमको डीएनए पॉलीमरेज। भाई डीएनए की लंबी चेन बनानी ना तो पॉलीमरेज भी चाहिए। फिर डीएनए लाइगेज, दो अलग अलग डीएनए के सेगमेंट्स को जोड़ना है ना तो डीएनए लाइगेज चाहिए। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, कभी कभी सैंपल के रूप में बच्चों अपने को आरएनए मिल जाता है, तो आरएनए से डीएनए बनाने के लिए जो एंजाइम चाहिए, सुन लो, आरएनए से डीएनए बनाने के लिए जो एंजाइम चाहिए वो होता है मेरे बच्चे रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। कौन सा एंजाइम होता है? रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, ठीक है। और एक होता है अपना अल्कलाइन फॉस्फेटेज, है ना, कहीं फॉस्फेट ग्रुप ऐड वैड करना है ये तो जरूरी है, ठीक है। अब देखो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस, देखो ये ऐसे एंडोन्यूक्लियसेस होते हैं जो किसी स्पेसिफिक साइट पे ही डीएनए को कट करेंगे। क्या कह रहा हूं मैं? किसी स्पेसिफिक साइट पे वो डीएनए को कट करेंगे। इसी को हम बोलते हैं बच्चे रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस। रेस्ट्रिक्शन मतलब सीमित दायरा, इसको रेस्ट्रिक्शंस होते हैं, कहीं से भी डीएनए को नहीं तोड़ेगा, कुछ पर्टिकुलर बेस सीक्वेंस से ही ये डीएनए को तोड़ेगा बच्चों। और ये भी हम लोग आगे देखने वाले हैं, बिकॉज अभी फिलहाल इस चैप्टर का इंट्रोडक्टरी पार्ट चल रहा है, ठीक है। इसके बाद और ज्यादा दूर मत जाओ बच्चों, बहुत जल्दी 10 या बहुत से बहुत 12 दिसंबर से अपने वन शॉट वीडियोस की सीरीज चालू होने वाली है, तो उसको भी थोड़ा सा प्यार दे दो तो ज्यादा अच्छा रहेगा, मतलब प्यार बांटने से बढ़ेगा गुरु, ठीक है, तो याद रखना। अब पॉलीमरेज चेन रिएक्शन देख लो बच्चों, डिस्कवर किया गया था हमारे कैरी और मूली ने। किसने डिस्कवर किया था भाई ये? कैरी मुलीज ने। किसने डिस्कवर किया था ये? कैरी मुलीज। क्या नाम था उनका? कैरी मूली, कैरी और मूली, याद रख लेना भाई, कैरी और मूली, पीसीआर पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। इसमें क्या होता है भाई? Gene एम्पलीफिकेशन। एम्पलीफिकेशन मतलब देखा ना, एम्पलीफायर, निवुफर तू मेरी, मैं तेरा एम्पलीफायर। एम्पलीफायर का काम क्या होता है? चीजों को बहुत बड़ा चढ़ा के, मतलब सिंपल सी बात बोलूं तो राई का पहाड़ बना देना। वैसे ही हमारा जो पीसीआर टेक्निक है ना, राई जितने डीएनए का पहाड़ जितनी कॉपीज बना देगा, ठीक है, समझ लेना भाई, can generate billions of copies of DNA, RNA, okay, completely automated है। एक बार बटन दबा और भूल जाओ, अपने आप काम होता रहेगा, ठीक है। उसके बाद में डिवाइस क्या चाहिए बच्चों इसको? इसको एक डिवाइस चाहिए रहता है जिसको हम बोलते हैं थर्मल साइक्लर। क्या बोलते हैं? Thermal cycler. और इसकी रिक्वायरमेंट क्या है भाई? हमको जो डिजायर्ड जीन का एम्पलीफाई करना है उसकी बहुत, उसकी एक सैंपल चाहिए, सैंपल डीएनए चाहिए। फिर प्रोसेस चालू करवाने के लिए भैया प्राइमर चाहिए। क्या चाहिए? प्राइमर चाहिए। थर्मोस्टेबल डीएनए पॉलीमरेज चाहिए। अब ये कौन सा स्टेबल पॉलीमरेज होता है ये मैं अभी आ, आगे बताने वाला हूं, ठीक है, क्योंकि इसके स्टेप्स में आपको समझ में आ जाएगा। फिर अलग अलग न्यूक्लियोटाइड चाहिए, जैसे डीसीटीपी, डीटीटीपी, डीएटीपी या डीजीटीपी। एटीपी माने एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जीटीपी माने गुआनोसिन ट्राइफॉस्फेट, टीटीपी माने थाइमिडीन ट्राइफॉस्फेट और सीटीपी मतलब cytidine triphosphate. Plus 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 magnesium ion भी चाहिए भैया, है ना भैया? बहुत अच्छे भैया, ओए हो गई, समझ जा, ये बहुत इजी कॉन्सेप्ट है। पीसीआर अगर नहीं आया तो तोड़ दूंगा, फोड़ दूंगा, है कि नहीं? ऐसे ऑगी को वो जैक समझा रहा है, लेकिन आप लोग आराम से समझ जाओगे। मेरे को मालूम है ऑगी जितने बधिर नहीं है कोई, है ना, ऑगी जितने एकदम बेस्ट दिमाग वाले बच्चे हैं सब यहाँ पे, ठीक है। तो याद रख लेना भाई जरा।
इसके बाद देखो बच्चों, इसमें तीन स्टेप्स हो गए। कितने? तीन स्टेप्स। कितने स्टेप्स होते हैं भाई? तीन स्टेप्स। पहला तो है डीनेचुरेशन। अरे भैया डीएनए तोड़ना पड़ेगा ना, तोड़ेंगे तो जुड़ेगा, समझ रहा है ना? पुरानी चीजें तोड़ोगे तो नई चीजें जुड़ेगी, समझ जाओ जरा बच्चों, ठीक है। पुराना जाएगा तो नया आएगा। फिर उसके बाद एनीलिंग, एनीलिंग, अब क्या हो रहा है भाई, प्रोसेस चालू हो गई। और फिर उसके बाद नया डीएनए बनाना है तो इलोंगेशन, ये मैंने अपने आप से नाम दे दिया, लेकिन इलोंगेशन ही होता है बच्चों, नया डीएनए का चैन बनना स्टार्ट हो जाता है। मुझे नींद ना आए, मुझे चैन ना आए, है ना, कोई जाए जरा ढूंढ के लाए, टेंशन ना लाए, चैन, चैन ना लाए भाई, चैन लाए, टेंशन ना लाए, पीछे पीछे बस, है कि नहीं। अब देखो डीनेचुरेशन में क्या होता है बच्चों, रिएक्शन मिक्सचर को सबसे पहले क्या किया जाता है भाई, हीट किया जाता है। क्या किया जाता है? अरे हीट किया जाता है भाई, क्या किया जाता है? हीट करा जाता है। देखो यहाँ पे हीट किया जाता है। अब डीएनए थर्मोलबाइल होता है बच्चों, हाई टेम्परेचर पे ऐसा डीएनए होता है ना अपना पूरा का पूरा ऐसा, तो ये अनवाइंड होके टूटना चालू हो जाता है, मतलब सिंगल स्ट्रैंड में कन्वर्ट होना चालू हो जाता है। टेम्परेचर चाहिए 90 से लेके 98 डिग्री सेल्सियस तक। ओके, दिख रहा है ना ये बच्चों डीएनए, जब ये हम इसको हीट करेंगे मो तो क्या होगा भाई, ये दो स्ट्रैंड में ये कन्वर्ट हो जाएगा। सारा जंगल इसे डीएनए के नाम से जानता है। दिख रहा है ना, ये दो डीएनए के स्ट्रैंड बन गए, है ना। ये तो बड़ा इजी था, मुझे सब समझ में आ गया, है कि नहीं? शायद आप लोग को भी समझ में आ गया होगा, हमारे ऋतिक भाई, रोहित भाई को समझ में आ गया ठीक से सब, आप लोग भी I think so समझ चुके होंगे, ठीक है। अब अगर मैं आगे बढ़ूं, अगला प्रोसेस है बच्चों, अगला जो स्टेप है वो है हमारी एनिलिंग स्टेप। कौन सी स्टेप है? एनिलिंग। एनिलिंग में क्या होता है, रिएक्शन मिक्सचर को आप कूल कर दो। क्या है सर, ये पहले हीट कर रहे ले आप, बाद में कूल कर रहे ले, ये झमेला क्या चल रहा है अपन को समझ में नहीं आ रहा है। तो टेंशन मत लो बच्चों, यही झमेले में डीएनए बन जाता है, <laughs> ठीक है, झमेले झमेले में डीएनए बन जाता है वही, समझ रहे हैं ना। तो देखो कूल करने की वजह से क्या होता है बच्चा, प्राइमर जो है 40 से 46 डिग्री पे अगर डीएनए रिएक्शन मिक्सचर को ला लिया गया तो प्राइमर इस पे अच्छे से कंबाइन हो सकता है। अब देखो ये ग्रीन कलर का क्या है बच्चों, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे what is this green colour thing, this green colour thing is nothing but a primer thing, समझ रहा है ना। अब प्राइमर जरूरी क्यों है बच्चों, ये प्राइमर क्या करता है, इनिशिएट करता है प्रोसेस। क्या करता है, इनिशिएट करता है, डीएनए रेप्लिकेशन की प्रोसेस को ये इनिशिएट करता है, इसीलिए प्राइमर हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। अगर प्रोसेस शुरू ही नहीं होगी तो खत्म कैसे करेंगे भैया, क्या बोल रहा हूं मैं, खत्म कैसा करोगे, जब शुरू ही नहीं हुआ तो खत्म कैसे करोगे, है ना। अब देखो, अब हमने रिएक्शन मिक्सचर में जो डीएनटीपी डाले थे अब वो बेस पेयरिंग करना स्टार्ट कर देंगे बच्चों, लेकिन इसके लिए एक एंजाइम चाहिए, टैक पॉलीमरेज चाहिए, जो कि थर्मोस्टेबल डीएनए पॉलीमरेज होता है। अब सर ये टैक पॉलीमरेज ही क्यों? बिकॉज बच्चों जो डीएनए पॉलीमरेज है ये हाई टेम्परेचर पे काम नहीं करता है। जो डीएनए पॉलीमरेज थ्री है ना, जो नॉर्मल सेल में चलता है, ये हाई टेम्परेचर में खराब हो जाता है। अगर खराब होगा तो डीएनए की चेन कैसी बनाएगा, ये भी आप लोग को पता होना चाहिए ना, इसीलिए ये यूज नहीं किया जाता है बच्चा, समझ में आ रहा है ना। इसके बाद जो टैक पॉलीमरेज है बच्चों, सबसे पहले तो ये थर्मोस्टेबल है। कैसा है भाई? थर्मोस्टेबल। कैसा? थर्मो, हाई टेम्परेचर पे भी स्टेबल होता है, सत्तर पिचहत्तर डिग्री पे भी स्टेबल होता है। आइसोलेट कहां से किया गया बच्चों इसको? एक बैक्टीरिया है जिसका नाम है, ये कैपिटल टी होना चाहिए एक्चुअली, थर्मस एक्वेटिकस। क्या नाम है बच्चा इसका? थर्मस एक्वेटिकस नाम के बैक्टीरिया से। ये एक एक्सट्रीमोफाइल या मैं बोलूं थर्मोफाइल बैक्टीरिया है बच्चों, और ये बैक्टीरिया हाई टेम्परेचर में इजीली रह जाता है, इसीलिए इसका डीएनए पॉलीमरेज निकाला गया। समझ में आया होगा शायद आप लोग को। तो देखो जैसे न्यूक्लियोटाइड्स ऐड होते हैं, ये देखो ये दो डीएनए स्ट्रैंड्स बन गए, है कि नहीं? बने कि नहीं? याद रखना बच्चों, जितनी ज्यादा साइकिल होगी उतना डीएनए एम्पलीफाई करेगा, और इसी नंबर ऑफ साइकिल के हिसाब से, नंबर ऑफ साइकिल्स के हिसाब से इसका एक फॉर्मूला है, number of DNA equals to number of DNA copies equals to two की पावर एन। क्या है बच्चा? Two to the power n, where n क्या है? नंबर ऑफ साइकिल्स। और जितनी ज्यादा होगी साइकिल्स उतने ज्यादा मिलेंगे डीएनए, और ऐसे ही करते करते बिलियंस ऑफ कॉपीज जनरेट हो जाती है बच्चों। थर्टी मिनट्स की साइकिल में कितनी सारी चीजें हो जाती हैं, ठीक है, समझ रहा है ना आपको? अगर यहां तक समझ में आया तो बच्चों क्या करना है आपने, ज्यादा कुछ नहीं करना है, जस्ट चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है। अभी बहुत सारा चैप्टर बाकी है, कोशिश करेंगे दो से तीन वीडियो में पूरे के पूरे चैप्टर को खत्म करने की, आपको समझ आए उस लैंग्वेज में समझाने की। और अगर वीडियो बहुत अच्छा लगा तो शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, गुड लक, जय हिंद। और हाँ, लाइक और कमेंट करना मत भूलो, ठीक है? Good bye.